अब सुकत है हमेरे इस यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करें के कुछ ऐसे जियो और एटल के प्लान के बारे में और इन दोनों में चल रहे तक के बारे में जियो ने अपना प्लान लांच किया है 149 जैसे को आपको पता ही है 149 प्लान और एटल का 169 प्लान सब्सक्राइड ने और डिश Über 129 सर्फ में खेंकर ने मिल रहा है तो देखिए आपको और गहां हुआ मिल रहा है और इन दोनों को प्रकरिकर देखें के आपको सबसे बेस्ट बाहर कोन सा रहे तो जियो की प्लान के बारे में बात करें तो आपको डेली के 1.5 GB का डेटा परती दिन मिल सकता है तो देते ही है 1.5 GB डेटा प्लस वो वालिडी उसकी वालिडी 24 दिन के लिए होती है और पूरी वेदाता के दोरान आपको 36 GB का डेटा उपलब किया जाता है जिसके आप इजली नेट सर्फ कर सकते हैं प्लस आपको जियो टो जियो अनलिमेट कॉलिंग्स का फायदर मिल रहा है प्लस आपको जब कि अलग नेटर के साथ आपको बात करना होगा तो आपको 300 IUC मिंस देना होगा इसका मतलब जियो ने IUC को इंपलेमेट किया है आपने इस प्लान में और आपको जैसे के बता कि 100 SMS प्रति दिन हाल टाइम आपको मिलता है तो यह राज जियो का प्लान आजसी से तम कंपर करेंके एटल के 1.69 रुपाई के प्लान के साथ तो इस प्लान में आपको 1 GB डेटा प्रती दिन उपलब किया रहा है इसका मतलब GEO आपको 1.5 GB देता है और ATL आपको इधर 1 GB प्रती दिन देता है इसका मतलब और इस प्लैन की वैलिटी 28 दिन के लिए है और इसका मतलब आपको पुरी 28 दिन में 28 GB का डेटा उपलब किया जा रहा है इसके साथ ही unlimited voice calling प्लस 100 SMS प्रती दिन दिया जा रहा है और सबसी बड़ी बात आपको म्यूजिक और ATL के एक्स्ट्रीम की आपकी सब्सक्रिप्शन फ्री में दिया जा रहे है इस प्लैन के साथ तो दोनों प्लैन से तुलना की जाए तो जियो अपने प्लैन में आई उसी मेंट का उपलब कर रहा है और वही एटल सभी नेटवर्क पर फ्री कॉलिंग की स्वीटा दे रहा है इसके हलोगा एटल की वेटाता जियो से चार दिन ज्यादा है हलांकि एटल में जियो के मुताबिक 500 MB डाटा का कम दिया जा रहा है वही इसकी कीमत में 200 रुपय का फॉक है तो आप मुझे कमेंट करके बताया है आपके लिए कुन सा प्लैन सबसे बेस्ट होने वाला है तो थैंक्यू सो मुझ जैहिन